दोस्तों, ये कर्म हमारे जीवन में और जीवन के बाद भी अहमियत रखता है। ये बातें आपने भी जरूर कभी न कभी किसी के मुंह से अवश्य ही सुना होगा। आपको क्या लगता है, ऐसा होता है? अगर हाँ तो वह कर्म कैसे अपना काम करता है और एक अच्छा कर्म कैसे करे, कैसे पता करे कि जो मैं कर्म कर रहा हूँ वह अच्छा है या बुरा। यदि हम बुरा कर्म करते हैं तो इसका क्या प्रभाव हमारे जीवन में पड़ता है, बुरे कर्म कैसे हमारे जीवन को कष्ट में डालती हैं, कैसे दुखों का शिकार बना देता है, हमारे जीवन को कैसे बर्बाद कर देते हैं। लोग से अक्सर सुना है कि जब भी इंसान कष्ट में रहता है या फिर उनके ऊपर कोई विपत्ति आता है तो लोग कहते फिरते हैं उनके सब कर्मों का फल है, उन्होंने ऐसे ही कर्म ही किए हैं कि इसलिए उनके जीवन ऐसा है, बहुत पाप किया है इसलिए वह भोग रहा है। दोस्तों, आज हम जानेंगे ये कर्म कैसे हमारे जीवन में महत्व रखते हैं और कैसे हमारे जीवन पर असर करते हैं। एक बुद्ध की कहानी से समझेंगे। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले एक बात करना चाहता हूँ कि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस कहानी को आधा अधूरा न सुने। यदि आप बुद्ध को मानते हैं, उनके बातों या फिर उनके उपदेशों का अनुसरण करते हो, उन्हें फॉलो करते हो तो वीडियो के कमेंट पर एक बार नमो बुद्धाय जरूर लिखे। दोस्तों, हमीरपुर नामक राज्य का राजा हुआ करता था। उस राजा के पास सब कुछ था, उनके जीवन में किसी चीज की कमी नहीं था। कमी था भी वह एक संतान की। दोस्तों, उस राजा की संतान नहीं हो रहा था। राजा बहुत कोशिश किया, काफी जगह अपना इलाज कराया, फिर भी उनके ये परेशानी दूर नहीं हो पा रहा था। अब राजा को इसी बात की चिंता सता रहा था कि आखिर कौन इस राज्य के सिंहासन के बागडोर को संभालेगा, मेरे प्रजा के देख रेख कौन करेगा, कैसे एक अनजाने बिना योग्य वाले को अपना सिंहासन सौंप दूं। राजा के मन में अब बस एक ही सवाल चल रहा था कि अपने ही राज्य के किसी एक बालक को गोद ले लूं, लेकिन वह बालक एक अच्छा योग्य राजा बनने के लायक है भी कि नहीं, ये कैसे पता करे। ये परेशानी उनके मन मस्तिष्क में घर कर गई। राजा अपने इस समस्याओं से जल्द से जल्द बाहर निकलना चाहता तो था, परंतु कैसे बाहर निकले उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था। एक दिन राजा अपने राज्य के भ्रमण के लिए निकला हुआ था। भ्रमण करते करते राजा एक कस्बे तक जा पहुंचा जहां पर mahatma buddha अपने शिष्यों के साथ उनके राज्य के प्रजा को कर्म के बारे में ज्ञान दे रहे थे। राजा mahatma buddha ke vichar सुनने के लिए आम लोगों की तरह ही चुपचाप से बुद्ध के विचारों को सुनने लगा। mahatma buddha की उपदेश देना जब समाप्त हुआ, तब राजा ने उस महात्मा के पास गया और उनसे कहा, हे प्रभु, मैं बहुत चिंतित दुखी हूँ, कृपा करके मेरे इस दुखों चिंताओं से मुझे मुक्ति दिलाए। mahatma buddha उस राजा के बातों को सुनकर कहा, महाशय, आपको क्या परेशानी है? आपको भला क्या चिंताएं हो सकता है? आप तो इतने बड़े राज्य के सम्राट हैं, आपके पास तो सब सब है जिनको पाना हर व्यक्ति का सपना होता है। राजा ने कहा, प्रभु, मेरे कोई संतान नहीं हो रहा है, क्या इसमें भी मेरे कर्मों का कोई रोल है? यदि है भी तो कैसे उसे सुधारा जाए, कैसे उसको ठीक करे? mahatma buddha उस राजा के बातों को सुना और कहा, आप एक कोमल दिल के इंसान हैं और आपको एक संतान का भी सुख था, लेकिन वह बालक आपके राज्य के सिंहासन पर बैठने का योग्य नहीं था, इसलिए आपको संतान नहीं हो पा रहा है। आपके जनता सबके कामना है कि आपके जैसे ही इंसान इस सिंहासन पर बैठे, यही दुआ आपके प्रजा करते हैं। इन्हीं वजहों से आपका कोई संतान नहीं हो पा रहा है। राजा ने बुद्ध से कहा, प्रभु, मैं चाहता हूँ कि मेरे संतान होने से नहीं, मैं विचार कर रहा हूँ कि मेरे सिंहासन पर एक योग्य इंसान को इस राज्य के भागडोर दूं, पर एक अच्छे योग्य इंसान की तलाश कैसे करूं, उन्हें कैसे पहचाने? mahatma buddha ने कहा, जिनके कर्म अच्छे हैं उन्हें ही आप राजा बनाएं। राजा ने कहा, प्रभु, कैसे पहचाने एक कर्मशील इंसान को? mahatma buddha ने कहा, ये बहुत ही सरल सा उपाय है। मैं तुम्हें बांस की टोकरी दे रहा हूँ, जो इस टोकरी से नदी का पानी आपके महल तक भर के ले जाएगा, आप उन्हें अपना सम्राट घोषित कर देना। राजा mahatma buddha से कहा, जी गुरुजी, और उन्हें अपने धन्यवाद कहकर अपने महल की ओर प्रस्थान कर दिए। राजा महल पहुंचते ही अपने सेनापति के द्वारा ऐलान पूरे साम्राज्य में कर दिए कि राजा अपना उत्तराधिकारी अपने राज्य के किसी एक बालक को लेने वाला है। उसके दूसरे ही दिन पूरे साम्राज्य भर से लड़के आए। राजा ने प्रत्येक लड़कों को एक बांस की टोकरी दिया और कहा, जो भी इस टोकरी में पानी भर के लाएगा नदी से, उसे इस राज्य का सम्राट घोषित किया जाएगा। सब बच्चे नदी के तरफ प्रस्थान किए। रास्ते में जाते ही वक्त कुछ लड़के आपस में बातें कर रहे थे कि राजा पागल गया है, इतने छिद्र है इस टोकरी में, भला इतने दूर से पानी कैसे कोई ला पाएगा। लगता है राजा हम में से किसी को अपना उत्तराधिकारी बनाने के मूड में नहीं है, ये सिर्फ दिखावटी के लिए कर रहा है। बीच रास्ते से ही कुछ लड़के घूम गए, लेकिन थोड़े ऐसे भी लड़के थे जिनके मन में सवाल उठ रहा है कि एक बार प्रयास करके देखते हैं क्या होता है। आखिर लड़के नदी के पास पहुंच गए। सभी ने कोशिश किया कि टोकरी में पानी भरे, लेकिन जैसे ही इस टोकरी को पानी से उठाते हैं सब पानी गिर ही जा रहा था। एक लड़के को छोड़ सभी लड़के हार मनकर खाली टोकरी लिए महल की ओर प्रस्थान कर दिए और राजा के पास पहुंचकर उनसे कहा, ये संभव नहीं है। वह लड़का जो अब भी प्रयास कर रहा था, उनके मन में बस यही सवाल चल रहा था कि राजा ने कुछ करने के लिए कहा है तो जरूर उसमें कोई रहस्य है, इसमें जरूर पानी आएगा। उसी भाव के साथ वह लड़का सुबह से शाम तक प्रयास करते रहा। उनके बार ऐसे करने से बांस की जो छिद्र थे वह फूल कर छिद्र सारा बंद हो गए और आखिरकार सूरज ढलने के पहले तक वह उस टोकरी से पानी लेकर राजा के महल तक लेते आया। राजा ये देखकर हैरान रह गया। राजा ने उस लड़के से पूछा, तुमने ये कैसे कर लिया? लड़के ने कहा, जब आपने मुझे इस छिद्र वाले टोकरी दिए तब मेरे भी मन में संचय बन की भला इसमें कोई पानी कैसे लाएगा, किंतु मैंने सोचा यदि आपने हम लोगों से कहा उस चीज को करने में उसमें जरूर कुछ न कुछ सच्चाई है, इसलिए मैं प्रयास करते रहा। राजा उस लड़के के कर्मशील को देख उनके बातों से बहुत प्रसन्न हुए और राजा ने उसी वक्त उस राज्य के उत्तराधिकारी घोषित कर दिया। दोस्तों, इस कहानी से यह शिक्षा मिलता है कि जो इंसान अच्छे कर्म करते हैं, परिश्रम करते हैं, उनके जीवन अनंत सुखमय बीतता है। राजा भी उसके बाद खुश हो गया। फाइनली उन्हें एक योग्य उत्तराधिकारी मिल गया। दोस्तों, यदि हमारे वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। आपके एक लाइक से मुझे बहुत ही प्रेरणा मिलते हैं इस तरह की सकारात्मक कहानी लिखने में तथा आपके बीच प्रस्तुत करने में। आपका दिन शुभ हो और आपका जीवन सुखमय बीते, यही हमारा आपसे शुभकामनाएं हैं। दोस्तों, यदि हमारे वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। आपके एक लाइक से मुझे बहुत ही प्रेरणा मिलते हैं इस तरह की सकारात्मक कहानी लिखने में तथा आपके बीच प्रस्तुत करने में। आपका दिन शुभ हो और आपका जीवन सुखमय बीते, यही हमारा आपसे शुभकामनाएं हैं।